आचार्य श्री जी ने उस ग्रंथ को पढ़ने के लिए पहले जो अमोघ सूत्र दिया, वो सूत्र आज पूरे विश्व की पहली जरूरत है। पूरे विश्व की, किसी भी परिवार को सुरक्षित रखना है, किसी भी मानसिकता को सुरक्षित रखना है, किसी के संयम को सुरक्षित रखना है, किसी के जीवन को सुरक्षित रखना है, किसी के संबंध को सुरक्षित रखना है, किसी के व्यवहार को सुरक्षित रखना है, सब में वो सूत्र लागू होता है। बंधुओं, सूत्र में गुरुदेव ने क्या कहा आप देखिए। सूत्र कहते हैं, गुरुदेव कहते हैं स्वयं, उनकी साधना से निकला सूत्र है, ग्रंथ को पढ़ने से पहले शीघ्र कसाय से बचो। क्या सूत्र है? लिखना चाहें तो लिख सकते हैं। पहला सूत्र था शीघ्र कसाय से बचो, तीव्र कसाय से बचो और दीर्घ कसाय से बचो। तब जाकर के तुमको ये ग्रंथ समझ पे आएगा। आपको अपना जीवन चलाना हो बंधु, उस गृहस्थी चलानी हो, गृहस्थी में टूट फूट हो रही हो, विसंवाद हो रहे हो, नाना प्रकार के राग द्वेष हो रहे हो, हिंसा का वातावरण बन रहा हो, कसाय की उत्पत्ति हो रही हो, गृहस्थी में भी ये सूत्र लागू होता है। लेकिन गृहस्थों को कभी गुरुदेव ने दिया नहीं, मुनियों को दिया। उस आगम ग्रंथ को पढ़ने के लिए कहते हैं सबसे पहले तीव्र कसाय से बचो, फिर दीर्घ कसाय से बचो और उसके बाद शीघ्र कसाय से बचो। कसाय शब्द जब भी अपने मुख से अपन कभी भी सुनते हैं तो हमको सिर्फ एक चीज याद आती है, क्रोध। कसाय मतलब क्रोध। जबकि कसाय चार हैं और उसकी भी चार अलग-अलग स्थितियां हैं। अप्रत्याख्यानावर्णी अलग है, प्रत्याख्यानावर्णी अलग है, अनंतानुबंधी अलग है, संजुलन अलग है। चार अलग-अलग स्थितियों में वो ही चार कसाय हैं, क्रोध, मान, माया, लोभ। इन चार कसायों के बीच में एक साधक को अपना जीवन संभालना है और संभालते हुए उस ग्रंथ को पढ़ने का पुरुषार्थ करना है, तब जाकर के वो ग्रंथ किसी के जीवन का अंग बनेगा। कितना कीमती हो गया वो ग्रंथ, धवला जय धवला कसाय पहुर पढ़ना कितना कठिन हो गया। पहला सूत्र था शीघ्र कसाय से बचो, शीघ्र क्रोध, शीघ्र मान, शीघ्र माया और शीघ्र लोभ, इनसे बचो। कहां परिस्थितियां घटित होती हैं? क्या गुरु के सामने किसी शिष्य के अंदर क्रोध, मान, माया और लोभ में इन चार में से किसी की स्थिति बनती है क्या? बन जाती है कई बार।
बन जाती है कई बार। कैसे बन जाती है? शीघ्र लोभ की स्थिति, बैठ जाता है, टकटकी लगा के देखता है, गुरुदेव हमको देख करके हमारी प्रशंसा कर दें, एक बार अपने मुख से हमारा नाम ले लें, क्यों पप्पू कैसे हो तुम। बस इतना इतना सुनने के लिए कितना पुरुषार्थ करता है वो शिष्य। ये हमारी बहुत मेहनत करता है, बहुत भैयावृत्ति करता है। ये क्या है? ये एक अंदर से अंदर से एक लोभ है इस बात का कि किसी भी निमित्त से गुरु के मुख से कुछ प्रशंसा सुनने को मिले। गुरु ने कोई बात डांट दी तो उसी समय क्रोध भी आ जाता है। हाँ, आपसे दीक्षा तो ली है, लेकिन आपके कारण अपना जीवन बर्बाद नहीं कर सकते। अरे इसमें जीवन बर्बाद की क्या बात है? हाँ, अपने आत्म कल्याण के लिए मुनि बने। बहुत हल्का स्तर है उस मुनि का। वो कभी भी मूक केवली तो बन सकता है, लेकिन तीर्थंकर नहीं बन सकता। तीर्थंकर बनने वाले जो मुनि होते हैं वो लोक कल्याण की भावना बातें हैं, तब तीर्थंकर प्रकृति का बंध होता है। गृहस्थ बांध लेता है। और कोई मुनि महाराज ये कहें भैया हमें तो सिर्फ अपने आप से मतलब, यथासंभव अपने आप से मतलब, लेकिन अगर आपको मौका मिलता है तो आप लोक कल्याण की भावना भी भाव। गुरुदेव को देख लीजिए, उनके जीवन चरित्र में ऐसा पवित्र दार्शनिक जीवन जीते हैं, लोक कल्याण की भावना से उनका हृदय लबालब भरा हुआ है। क्या पशु पक्षी, क्या जीव, क्या गाय बैल, क्या मनुष्य, क्या मुनि, क्या गृहस्थ, सबको बचाने का उद्देश्य उनका लगा रहता है। है कि नहीं? आप देख लो, दिखता है स्पष्ट। शांति धारा खोल दी हो, बीना बारा बना दिया हो, भाग्योदय तीर्थ बना दिया हो, या फिर किसी मुनि महाराज का निर्माण करा दिया हो, ये किस लिए? लोक कल्याण की भावना के लिए। शीघ्र कसाय से बचने के लिए सूत्र है। आगम को समझना हो या फिर जीवन संभालना हो, बंधु घर में रहना हो, आपस में भाई भाई में नहीं बनती, वहां भी सूत्र लगा लो, शीघ्र कसाय से बचो। सिर्फ क्रोध से नहीं, लोभ से भी बचो। और फिर वो शीघ्र कसाय अगर पैदा हो जाए तो फिर गुरुदेव कहते हैं कि तीव्र कसाय से बचो, अति तीव्र मात्रा में ना हो। क्रोध, मान, माया, लोभ, इससे आप भाग नहीं सकते। स्थिति ऐसी है कि क्रोध, मान, माया, लोभ अपने जीवन में पंखे जैसी है, उसको आप रेगुलेट तो कर सकते हैं लेकिन ऑफ नहीं कर सकते। पांच नंबर में पंखा चल रहा है, बटन खटका खराब हो गया है, तो आप पांच को चार कर सकते हैं, चार को तीन कर सकते हैं, तीन को दो कर सकते हैं, दो को एक कर सकते हैं, लेकिन एक को शून्य में नहीं ला सकते आप। बिल्कुल धीमी स्पीड में लेकिन पंखा चलेगा पंचम काल में बंधुओं। क्रोध, मान, माया, लोभ का चलता है।
गुरुदेव कहते हैं पंखा तो बंद मैं नहीं कर सकता, लेकिन तीव्रता से बचो, शीघ्रता से बचो और दीर्घता से बचो। अपने जीवन में इस सूत्र को आप भी आयाम देने का प्रयास करिए। अपना खुद का परिवार भी संभालना हो बंधुओं, तो क्रोध जब तीव्रता से पैदा हो जाता हो, सूत लगा के देखना। मुनि महाराज ने कहा था, भाई है तीव्र कसाय से बचो। उसी भाई के चक्कर में अगर वो बीमार पड़ गया है और प्रॉपर्टी हड़पने की चिंता हो रही हो, तब भी सूत लगाना बंधुओं, तीव्र लोभ से बचो। वो भाई कुछ कह दे और बुरा लग जाए, तीव्र मान से बचो। और उसी भाई के सामने नाना प्रकार के झूठ बोल करके अपने को सत्य साबित करने की स्थिति बनने लगे, तीव्र माया से बचो। तीव्र कसाय में क्रोध, मान, माया, लोभ हर व्यक्ति के जीवन में प्रत्येक पल में रंग दिखाते हैं। मुनि महाराज ने आपको बुलाया, आप भक्ति के साथ आ गए, उन्होंने दान की बात करी और आपके पास शीघ्र लोभ पैदा हो गया। अरे महाराज इतना नहीं हो पाएगा। क्यों नहीं हो पाएगा? है तो तुम्हारे पास। नहीं महाराज अभी परिस्थितियां बहुत प्रतिकूल चल रही हैं, अभी तो बिल्कुल नहीं हो पाएगा। कैसा हाथ जोड़ करके क्या करते, कौन हाथ जुड़वा रहा है तुमसे? साधु नहीं, तुमसे तुम्हारा लोभ कैसे हाथ जुड़वा करके, लोभ अंदर बैठा है, शब्दों में मायाचारी आ गई। दो कसाई एक साथ उदय में चल रही हैं, इधर लोभ काम कर रहा है अपना, शब्दों में मायाचारी काम कर रही है, और अंदर ही अंदर पांच मिनट मान लो महाराज से डिबेट हो जाए, क्यों समझाने में लगे, अंदर अंदर क्रोध पैदा हो जाता है, कितना देर तक ये पका रहे हैं, छोड़े तो मैं घर जाऊं। क्या हो गया भाई? शीघ्र कसाय से बचो। धर्मायतनों में तो जरूर बचो बंधुओं, बहुत काम आती है, बहुत काम आती है। जितने भी सदगुरु आते हैं अपने कमंडल में कुछ भी लेकर के नहीं जाते, सब छोड़ करके जाते हैं यहीं पे। सिर्फ संयोजना बनाने के लिए उनको यहाँ पर भेजा गया। वो अकारण मित्र होते हैं, कल्याण बंधु होते हैं, कल्याण मित्र कहलाते हैं। ऐसी संज्ञा दिगंबर मुनि महाराजों को है। उनको हमसे कोई मतलब नहीं है, लेकिन फिर भी वो हमारे कल्याण की चिंता करते हैं। उनको हमसे कुछ लेके नहीं जाना है, लेकिन फिर भी वो हमारे अकारण बंधु हैं। जो पाप, जो ललाई हमको हमारी आंख से दिखाई नहीं देती, वो मुनि महाराज को दिखाई देती। तो महाराज कहते भैया थोड़ा क्रोध छोड़ दो, थोड़ा लोभ छोड़ दो, मंदिर में आकर के थोड़ी मायाचारी छोड़ दो, थोड़ी और मान को यहाँ पर त्याग दो। हमारा नाम नहीं लिखा गया था वेदी में, अब हम इस बार दान नहीं देंगे। अरे भैया इतनी बड़ी मूछ क्यों करते हो, कट जाती है पता भी नहीं चलता, कब कट जाए कोई पता नहीं चलता। इसलिए गुरुदेव का पहला सूत्र है शीघ्र कसाय से बचो। फिर उस शीघ्र कसाय में भी तीव्र कसाय से बचो, और सबसे बड़ी बात दीर्घ कसाय से बचो।
बीस साल पहले हमारे दादाजी ने इसका शिखर बनवाया था, तुम कैसे तोड़ सकते हो? तो क्या तोड़ नहीं रहे हैं भाई, उसको और व्यवस्थित करना होगा तो। लेकिन तुम्हारी मान कसाय आगे आ गई। एक दादाजी अड़ गए, बाहर बाथरूम में उनके पिताजी ने हरे कलर का टाइल्स लगवा दिया। आपने मंदिरों में देखे होंगे ना हरे कलर के टाइल्स लगे हुए पुराने जमाने के, कार्विंग नक्काशी वाले, उभरे उभरे। बाथरूम का टाइल्स तोड़ दिया तो उनको गुस्सा आ गई, उनने मंदिर आना बंद कर दिया। बोला पूछा क्यों भैया मंदिर आना क्यों बंद कर दिए? बोले इतनी मेहनत से हमारे पिताजी ने बाथरूम में टाइल्स लगवाए थे और फिर तोड़ दे, अब हम नहीं आ रहे मंदिर। ये कौन सी बात हो गई भाई? विकास हर जगह जरूरी होता है, लेकिन इस तरह की कसाय करने पर ना संस्कृति का विकास होता है, ना समाज का, ना साधु वर्ग का। तभी तो गुरुदेव को बोलना पड़ा, शीघ्र कसाय से, तीव्र कसाय से और दीर्घ कसाय से बचो। आपको भी अपने जीवन में जब भी विकास करना हो, अहम सामने आके खड़ा हो जाए, लोभ सामने आकर के खड़ा हो जाए, मायाचारी सामने आकर के खड़ा हो जाए, जीवन का ये सूत्र लगा लेना बंधुओं, वहीं से मार्ग अपने आप मिल जाएगा। रुका हुआ पानी का प्रवाह सड़ जाता है, फिर उसको बहने के लिए गति मिल जाएगी। कितना पवित्र सूत्र है।